तो कैसे है आप? आज मैं आपको इस टाइप का stitch effect photoshop में कैसे लगाना है वो सिखाने वाला हूँ। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे photoshop विंडो ओपन कर ली है और एक इमेज ले ली है दोस्तों। आपको ये इमेज मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में दे देता हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे टाइप टूल में जाना रहेगा और कोई भी आपको जहाँ इफेक्ट लगाना है जिस नाम के ऊपर, वो नाम यहाँ पे आपको टाइप करना रहेगा। तो मैं यहाँ पे सिंपल सा stitch लिख देता हूँ। कैरेक्टर पैनल में जाता हूँ, यहाँ से थोड़ा मैं फिफ्टी स्पेस रख देता हूँ और कंट्रोल टी करके इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह हमारा रेडी है अभी तक का। सेम मैं इसका दूसरा वर्ड ले लेता हूँ, इफेक्ट। इसमें थोड़ा मैं ज़्यादा स्पेसिंग कर दूँगा, पाँच सौ करीब। फिर से कंट्रोल टी, शिफ्ट के साथ प्रेस करूँगा तो प्रोपोर्शनली वो बड़ा होगा दोस्तों। तो आपको कुछ भी बड़ा करना है तो आप शिफ्ट का यूज़ कीजिए। तो कुछ इस तरह मैंने दो वर्ड लिख दिए दोस्तों, stitch effect. अभी सिंपल से आपको क्या करना है, लेयर मेनू में जाना है, stitch के ऊपर राइट क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कन्वर्ट टू शेप, उसके बाद आपको क्लिक कर देना है। सेम चीज़ यहाँ पे इफेक्ट इफेक्ट के ऊपर करनी है, right click convert to shape. तो दोस्तों हमारा ये दोनों टेक्स्ट शेप में कन्वर्ट हो गया है, आप यहाँ से देख सकते हैं ये हमारा पूरा शेप में कन्वर्ट है, एंकर पॉइंट आ गया सब। अभी क्या करना है, अभी इसके ऊपर राइट इसको सिलेक्ट करते हुए stitch को आपको शेप में जाना है। यहाँ पे आपको येलो फिल कलर है और उसका स्ट्रोक ब्लैक कलर दिखा रहा है, तो हम इसको फिल को नन कर देंगे और स्ट्रोक में यहाँ पे हम येलो कलर डाल देंगे जिससे हमें दिखेगा। यहाँ से आप स्ट्रोक बढ़ा सकते हो, मैं पाँच कर देता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा स्ट्रोक ये अभी पाँच है। अभी फिर से रेक्टेंगल जाते हैं यहाँ से, तो आपको सामने कुछ इस तरह का लाइन का प्रॉपर्टी आएगा। यहाँ पे आप ये वाला सिलेक्ट करोगे तो कुछ इस तरह का आपको लाइन दिखेगा और ये वाला करोगे तो डॉट डॉट दिखेगा दोस्तों। मैं ये दूसरा वाला कर देता हूँ दोस्तों। यहाँ पे आपको मोर ऑप्शन में जाओगे तो थोड़ा उसका मोर प्रॉपर्टी दिखेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको सेंटर अलाइन कर सकते हो, इनसाइड कर सकते हो और आउटसाइड भी कर सकते हो दोस्तों। इसको मैं यहाँ पे सेंटर रख देता हूँ। उसका आप कैप, अभी यहाँ से हम बट जॉइंट है ये हमारा, यहाँ से राउंड कर दोगे तो हमारा ये पूरा जो शेप है वो राउंड हो जाएगा एजिस, और यहाँ से उसका थोड़ा बाहर निकलेगा एंकर पॉइंट से, तो यहाँ से हम राउंड कर देंगे दोस्तों। और इसका जो कॉर्नर है, कॉर्नर का शेप हम कौन सा रखने वाले हैं तो वो भी राउंड कर देते हैं दोस्तों। अभी यहाँ पे आपको डैशेज लाइन दिखेगा, ये अनचेक कर दोगे तो पूरा प्लेन दिखेगा, मतलब वन लाइन दिखेगा। इसको ऑन कर दीजिए तो आपको यहाँ पे बीच में ब्रेक मिलेगा। वो किस तरह मालूम पड़ेगा, यहाँ पे चार लिखा है तो मतलब आपका ये एक जो लाइन है वो चार का होगा, और गैप दो मतलब दो, दो लाइन के बीच का गैप दो होगा। यहाँ से आप बढ़ा भी सकते हो, मतलब छः कर देंगे तो बीच का गैप ज़्यादा हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ से मैं कुछ पाँच तीन कर देता हूँ, कुछ इस तरह का हमारा शेप हो जाएगा दोस्तों, और ओके कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह का हमारा ये stitch टाइप का इफेक्ट रेडी हो गया है दोस्तों। अभी इफेक्ट में भी कुछ इस तरह देंगे, यहाँ से शेप में जाएंगे, फिल नन कर देंगे। स्ट्रोक में आपको ये कुछ कोई भी कलर दे देना है, उसका स्ट्रोक हम पाँच कर देंगे। और अभी यहाँ से हम ये तीसरा वाला सिलेक्ट करेंगे जो डॉट डॉट वाला है वो, तो कोई इस तरह का हमारा इफेक्ट रेडी है दोस्तों। अभी क्या करते हैं, अभी यहाँ से मैं stitch में डबल क्लिक करता हूँ तो को इस तरह का लेयर स्टाइल आपके सामने ओपन हो जाए। यहाँ पे आपको बेवल एंड एम्बोस पे क्लिक करना है दोस्तों। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से एम्बोस सिलेक्ट करना है और चीजल सॉफ्ट सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जिस प्रॉपर्टी चाहिए उस प्रॉपर्टी के तहत आपको इसका डेप्थ, साइज वो सब चूज करना है दोस्तों, कुछ इस तरह। तो आपको क्या है थोड़ा इसमें जान आएगी, मतलब ये आपको लगेगा कि नहीं ये stitch किया हुआ है कापड़ के ऊपर दोस्तों। तो कुछ इस तरह का थ्री डी टाइप का थोड़ा महसूस होगा आपको कि इसके ऊपर थोड़ा वो किया हुआ है, stitch किया हुआ है। आप यहाँ से ड्रॉप शेडो भी देख दे सकते हो, डबल क्लिक करके ड्रॉप शेडो, और यहाँ से आप कुछ भी ब्लैक कलर दोगे, यहाँ से मल्टीप्लाई कर देंगे आप, तो कुछ इस तरह का। अभी आपको नब्बे डिग्री देना है या एक सौ पैंतीस, तो कुछ इस तरह का आपका दिखेगा। आप देख डिस्टेंस भी देख सकते हो, यहाँ पे प्रीव्यू यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है। तो डिस्टेंस हम थोड़ा कम ही रखेंगे और साइज थोड़ा उसका तकरीबन सेवन, और यहाँ से इतना चालीस पिक्सल। तो कुछ इस तरह का आपका इफेक्ट आएगा। आप देख सकते हो अभी कैसा लग रहा है ये इफेक्ट। आप इसका यूज फ्लायर में कहीं भी कुछ अलग टाइप का कुछ आपको बनाना है डिजाइन तो वहाँ पे भी कर सकते हो। अभी मैं क्या करता हूँ, ये वाले टेक्स्ट में भी ये वाला इफेक्ट देना है, तो आपको यहाँ पे ये जो इफेक्ट है उसके ऊपर क्लिक करना है, अल्ट प्रेस की करना है और ड्रैग करना है ऊपर की ओर, तो आपका ये पूरा इफेक्ट आप देख सकते हो कॉपी हो जाएगा। आपको यहाँ पे माउस की छोड़ देना है तो आपका इफेक्ट यहाँ पे भी अप्लाई हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी टाइप का ट्यूटोरियल देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।